आप जानते ही होंगे कि एटम्स का साइज बहुत कम होता है इलेक्ट्रोंस, प्रोटोंस और न्यूट्रोंस किसी एटम के constituent particles होते हैं इसके लावाए खाली जगा भी होती है आईए इसे ऐसे समझते हैं मान लीजे 50 मीटर विर्थ वाला ये ओलिम्पिक पूल हमारा एटम है एटम के सेंटर में न्यूक्लियस है न्यूक्लियस प्रोटोंस और न्यूट्रोंस से बना होता है लेकिन अगर आप पूल में न्यूक्लियस को खोजने के लिए कूदते हैं तो आपकी कोशिश बेकार जाएगी वह समय ये इस पूल में बालू के एक टुकड़े को ढूनने जैसा है इलेक्ट्रोंस न्यूक्लियस के चारों और सर्कुलर और्बिट्स में चक्कर लगाते रहते हैं इलेक्ट्रोंस प्रोटोंस और न्यूट्रोंस से भी बहुत चोटे होते हैं तो मान लेजे कि 50 मिटर विर्थ वाले इस पूल जैसे एटम में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स न्यू सर्कुलर और्बिट में यानि पूरे पूल में चक्कर लगाएंगे, तो इस एनलोजी से हम कह सकते हैं कि एटम के चारों और बड़ी मात्रा में एंप्टी स्पेस होता है, आएब हम एटम या उसके कंस्टिचुएंट पार्टिकल के मेजर्मेंट की बात करते हैं, अगर हम प्रोटॉन्स के वेट की बात करें तो सिर्फ एक ग्राम प्रोटॉन के लिए हमें 6 into 10 to the power 20 प्रोटॉन्स की जरुरत होगी, यानि एक प्रोटॉन का मास बहुत कम होगा, सेम केस न्यूट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स के लिए भी है, जनरली इन तीनों पार्टिकल्स को एक दूसरे के रिलेशन में मेजर किया जाता है, मान लीजिए एक प्रोटॉन का मास एक यूनिट है, क्यूंकि न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन के मास के बराबर होता है, इसलिए न्यूट्रॉन का मास भी एक यूनिट होगा, होता है प्रोटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉटॉ झाल झाल